क्या बहुत ही जल्दी reunion होने वाला है Undisputed Era का एईडब्ल्यू में? तो welcome back to my channel. Roman Reigns versus Drew McIntyre और Roman Reigns versus Shinsuke Nakamura के मैच को लेकर एक अपडेट है। सैमी गवारा और Tay conti भी एक चैंपियनशिप जीत गए हैं। Dexter Lumis की भी फर्स्ट अपीयरेंस confirm हो गई है और WWE का Draft 2022 भी कब होने वाला है? रिकोशे भी क्या वापस से एनएक्सटी में जाने वाले हैं? समर स्लैम और Wrestlemania Backlash के टिकट्स भी अभी तक कितनी सोल्ड हुई है? और AJ Styles या Daniel bryan कौन है बेटर प्रोफेशनल रेसलर? और भी न्यूज है, चलिए सीधा वीडियो पर चलते हैं। तो Tay conti और सैमी गवारा जीत गए हैं triple A mix tag team championship. तो इस पे Tay conti ने भी डाला है कि उन्होंने कर दिखाया और वो आज तक कभी भी टैग टीम टाइटल नहीं जीती थी, तो अभी बहुत खुश है ये मिक्स टैग टीम चैंपियनशिप जीतने के बाद। और रिंग साइड न्यूज ने भी बताया कि इस बार WWE Draft प्लान कर रही है September में, तो मतलब अभी कुछ महीने है WWE के पास। देखते हैं कौन कौन आता है एनएक्सटी से मेन रोस्टर में। तो अभी तक Wrestlemania Backlash की जो टिकट सोल्ड हुई है वो ये 7130 और जो पड़ी है वो है सिर्फ 371, मतलब 95% सोल्ड आउट हो गई है टिकट। लेकिन तब भी अगर नंबर्स देखें तो ये बहुत ही कम है, क्योंकि एक पेपर व्यू है और पेपर व्यू के हिसाब से तो इतनी कम ऑडियंस नहीं होती और इस बार इतनी हाइप भी नहीं आई इस पेपर व्यू की। और समर स्लैम जो जुलाई थर्टी को होने वाला है और उसमें अभी महीने भी बाकी हैं कुछ, उस पेपर व्यू की ऑलरेडी 19,949 टिकट सोल्ड हो गई है और सिर्फ 14,485 बची है। WWE ने समर स्लैम का जो पोस्टर आया था उसमें ब्रॉक लेसनर भी थे। देखते हैं समर स्लैम में ब्रॉक लेसनर होते हैं और जॉन सीना क्या रिटर्न करते हैं तब तक के नहीं। या फिर जैसे Wrestlemania Backlash में पहले ब्रॉक लेसनर थे फिर वो हट गए थे, वैसा ही होता है समर स्लैम में। और Drew McIntyre versus Roman Reigns के मैच को लेकर एक अपडेट है कि WWE सेव कर रही है उस मैच को किसी बड़े स्टेडियम शो के लिए। WWE के नेक्स्ट थ्री पेपर व्यू तो है Hell in a Cell, Money in the Bank और समर स्लैम। और शायद WWE सेव कर सकती है इस मैच को क्लैश एट द कैसल के लिए जो September में होने वाला है प्रिंसिपैलिटी स्टेडियम कार्डिफ वेल्स में। लेकिन देखते हैं WWE इतनी देर रुकती है क्योंकि September में बहुत टाइम है अभी। और मैकिंटायर ने भी कहा था कि वो चैलेंज करना चाहते हैं Roman Reigns को क्लैश एट द कैसल में ही। और फाइटफुल सिलेक्ट से न्यूज आई है कि Roderick Strong बहुत टाइम से अपना release मांग रहे हैं WWE से, क्योंकि वो फ्रस्ट्रेट हो गए हैं बहुत थिंग्स से जो भी उनके साथ हो रही है कंपनी में, इसलिए वो अपना release मांग रहे हैं। लेकिन WWE ने अभी मना कर दिया है। देखते हैं अगर WWE जब मानती है या release करती है Roderick Strong को तो वो भी क्या अदर Undisputed Era के मेंबर्स की तरह एईडब्ल्यू में जाके इकट्ठे यूनाइट हो जाएंगे। अगर ऐसा होता है तो बहुत मजा भी आएगा एईडब्ल्यू में देखने के लिए इन सबको फिर से इकट्ठे, क्योंकि एनएक्सटी में भी इन्होंने बहुत कमाल करा था। और रिंग साइड न्यूज से ये भी आई है न्यूज की जो Shinsuke Nakamura versus Roman Reigns का मैच होगा वो कोई स्टेडियम शो में नहीं, पर उनका मैच जरूर होगा Roman Reigns के अगेंस्ट। देखते हैं वो हो सकता है हेल इन अ सेल में भी, क्योंकि Wrestlemania Backlash में भी प्रोबेबिलिटी थी, लेकिन हो नहीं रहा ये मैच। और मनी इन द बैंक तो है एलेजेंट स्टेडियम में। बड़े पेपर व्यू के लिए मेरे हिसाब से ये मैच WWE नहीं कराएगी। और कर्ट एंगल ने कहा है Daniel bryan और AJ Styles का दोनों का रेसलिंग स्टाइल ऑलमोस्ट सिमिलर है, वो दोनों ग्रेट है सबमिशन में, हाई फ्लाइंग में और किसी भी चीज में रिंग में। लेकिन उन्होंने कहा अगर वो पिक करे किसी को तो वो पिक करेंगे AJ Styles को, क्योंकि उन्होंने उनके साथ रेसल करा है। उन्होंने Daniel bryan के साथ कभी रेसल नहीं करा, लेकिन उन्होंने कहा वो चेंज कर सकते हैं अपना माइंड, पर अभी वो AJ Styles को ही चूज कर रहे हैं। आप सब बताना आप दोनों को कौन ज्यादा अच्छा लगता है। और एमजेएफ ने भी कहा है कि वो अभी 26 इयर्स ओल्ड है और वो बिगेस्ट रेसलर है जो ड्रॉ कर रहे हैं रेटिंग AEW के लिए। उन्होंने कहा कि वो हाफ टाइम में कर सकता है ये चीज जो क्रिस जेरिको ने करी थी, और जब क्रिस जेरिको 26 के थे तो वो क्या कर रहे थे, तो ऐसे करके उन्होंने बताया कि वो ग्रेटर है क्रिस जेरिको से। और कोडी रोड्स ने भी कहा है कि पहले वो इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप का क्लासिक वर्जन भी लाए थे, चाहे उस चीज को बहुत टाइम लगा था और वर्क भी, लेकिन वो एक राइट डिसीजन था। और उनका एक पर्टिकुलर डिजाइन है WWE चैंपियनशिप का जिसको लोग बहुत पसंद करते हैं और वो लाना चाहते हैं वापस से विंग्ड टाइटल जिसमें फ्रेश पेंट हो। देखते हैं कोडी रोड जब चैंपियन बनते हैं तो ला पाते हैं विंग टाइटल वापस से WWE में या नहीं। और Dexter Lumis भी जो release हो गए है WWE से, अभी ARW ने एक पोस्ट डाली है कि सैमुअल शॉ मतलब Dexter Lumis पार्ट होने वाले हैं बॉर्न इन ब्लड का, जो होने वाला है Friday June 24 Melbourne Florida में। ये बहुत अच्छी बात भी है Dexter Lumis के लिए, चाहे वो release हो लेकिन वो भी वाले थोड़े टाइम में वापस से। और रिकोशे ने भी कहा है कि AJ Styles गए एनएक्सटी में, नटालिया भी गई, उनका बहुत ग्रेट टाइम चल रहा है। और उन्होंने कहा अभी कुछ चल रहा है कार्मेलो और उनका, और अगर कार्मेलो को हीट चाहिए तो वो ले सकते हैं। एनएक्सटी उनका हमेशा से होम रहा है तो कभी भी वो जा सकते हैं एनएक्सटी में। देखते हैं रिकोशे आते हैं एनएक्सटी में कि नहीं।